तो गाइज तो एस टीलबाड का स्टीलबाड स्वीएच सेवेंटीन रॉबोट हेलेमेट है तो इसको अभी अनबोक्स करते हैं तो फ्लिपकड का एक्टुली डेलिवरी हुआ था मैंने उसको अनबोक्स किया था बाट उतना फ्लिपकड का पेकेजिंग बहुत अच्छा रह हुआ तो उतना पेकेजिंग क्वालिटी नहीं था बट ठीक है चलेगा बट प्रोडुक्त ने जो अच्छा था तो प्रोडुक्त अच्छा था इसलिए मैंने उसको एक्स्चेंज नहीं किया तो ठीक है आइज अभी स्टार्ट तो अभी मैं उसको स्लीप आपको दिखा द अच्छा था हूं कि अच्छा तो आई जाबी बॉक्स को हम साइड में रखते हैं बसका अंदर और कुछ नहीं है एक स्लीप है और एक लॉक सिस्टम दिया हुआ है तो वी स्टील बाड़ का है तो साइड क्वालिटी अच्छा है इस लेग रहे है उसका एमर्पी लिखा है अच्छा नहीं है अच्छा एक वारेंटी रहेगा तो असलीप है एक चुली डिसकाउट चल रहा था इसका प्राइस से दो हजर समतिंग कुछ है तो मैंने 17・76 들고 में अपने गलर खृकर से हूं अपना जो मेर्न चीज है जो उसका आवई खोल ले थे हैAI quantity के आशा है उसको सब देखते हैं तोAndish उसका quality का रिव्यू κάνते आपको दीख रहा है अंदर है कलर कैसे लग रहे है तो गाइच फाइनली स्टील वार्ड रोबोट हेलमेट स्टील वार्ड आई-साइज हमार तो अप्रूब है तो अभी हेलमेट का मैं पूरा रिम्विव आपको दिखा देता हूं उसके बाद उसके क्वालिटी कैसा है कॉल और फिनिशिंग क्या है कॉनसा कलर है एरोंट कितना सुब डीटिल में आपको बता हूं कर पहले आप देख लीजिए उसको अच्छे तरह से I tried so hard and got so far But in the end, it doesn't even matter I had to fall to lose it all But in the end, it doesn't even matter I tried so hard and got so far I tried so hard and got so far But in the end, it doesn't even matter अभी आप देख लिये उसका रिव्यू कैसा है मेट ब्लाक एंड तो वाइच मेट ब्लाक एंड मेट ब्लू कॉंबिनेशन से है और स्क्राच रेसिडेंट है वाइजर है और प्लेन वाइजर है तो गाइज इसका तीन एरवेंट दिया है एक उपर दिया है और साइड में दो हुदी साइड का है और बीच में एक एरवेंट दिया है यह ब्लोक कर सकते हैं इदर हॉल है उसका फ्रॉंट में एक एरवेंट दिया है उसको और नॉप कर सकते हैं यार इन होता है तो वेक साइड में यार आउट के लिए चार लोकेशन है चार कोईट दिया हुआ है अब देख सकते हैं उस ए इस टील वाड का लोगो आई-ई-एस आइए मार्क दिया है तो फुलोर हेलमेल लिखा है ऑपके अब देख सकते हैं बाइजर का क्वालिटी केसे के लिए आपको दिखा देता हूं कि भाइजर का प्लेन भाइजर है क्वालिटी अच्छा लग रहा है मुझे स्टील वाड का मैंने अभी तक यूज नहीं किया अभी पस्टाइम है तो उसका भाइजर आपको उठाना नहीं पड़ेगा उसको साइड में लेफ साइड में रे का लोक सिस्टम अच्छा थी है तो उसके बाद आप डाउन कर सकते हैं और मैनुली करना पड़ेगा आपको बर जो उठाना होगा बोटन दा बने से अप हो जाएगा तो अंदर का भी क्वालिटी वासेबूल है आप खॉल सकते हैं उसको वास कर सकते हैं फिर से उसको फिट अग्लास का बता दियां स्क्राइच रेसिडेंस राइजर एट लेन माजर है लाक नहीं है तो आ और रोगोट नहीं है तो एरेंट यह अरीन होता है पिछे तो अपको बता दिया तीन आउट होता है और पेंट भी मुझे अच्छा लग रहे मुझे पलर और सामने रोबोट का लोगो दिया हुआ है रोबोट लिखता हुआ है मेट मेट ब्लू एंड मेट ब्लाक कॉमिनेशन में एड़ किया है अभी तो पुराना वाला हेलिमेंट जो रोबोट कथा है इस्टिल बाड का उसको साथ मोडिफाई करके सब्सक्राइब करके उसको लौंच यह तो आभी मेट फिनिस में आपको कैसा लग रहे है एक कोमेंट करो कैसा आपको खोलर कैसा लगा और अपको चाहिए तो फिलिक करण से आप ले सकते हैं अभी अबलेब्ल है मैं जब लिया था तब आपफर था तो गाइज यहल्मेट का रिवीव हो गया अभी उसको उसके साथ जो लॉक सिस्टम दिया है वह भी स्टील बाड़ गए उसका क्वालिटी क्या है उसको खौल के देखते हैं मैंने अभी खौला यू नहीं है तो इसको तुला साइड में रखते हैं ए उसका लॉप सिस्टम दिया हुआ है उसका मैंने खौलान है उसका क्वालिटी के साथ देख लेते हैं ओभी स्टील बाड़ का है तो अच्छा ही रहेगा आइधिंक तो यह कुछ इस तरह का है और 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 अरेंज कालर का दिया है तो जाई क्वाइज लोग भी थो मुझे अच्छा खासार लग रहे है कलर में वेट सय है क्वोड़ेटिया चला में कभी अपको दिखा दिखा दिया क्वटिया चला में बहूट पूरा ना प्राने और श्टिलवाड का और विश्चा है अच्छा आई है। फ्र्ण धेता तो मुझे यह वाला थोड़ा डिजाइन है तोड़ा साइड में थोड़ा स्टाइल लगा इसलिए पसंद है मैंने भाई किया दा फिलिपर से आप पीचा है तो फिलिपर से भाई कर सकते हैं कि तो भाई इस ठीक है ओके अज़िए अज़िए